Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Class 4 की maths workbook chapter 9 halves and quarters का Part 2। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो इससे पहले मैंने आपको Part 1 बताया था, तो आज उससे आगे बताऊंगी। Write the next 3 equivalent fractions of the following fractions. तो देखिए आपको फ्रैक्शंस का आपको 3 इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस लिखना है, ठीक है। जैसे कि 1/2 दिया है, उसके बाद आपको 3 और लिखना है। तो जैसे कि आपको सबसे आसान तरीका है कि आपको टेबल याद होना चाहिए। जैसे कि है 1, तो 1 यहाँ पे हम 2 लिख देंगे, 3 4। उसके बाद नीचे में जो 2 है तो हम 2 का टेबल पढ़ेंगे, तो 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, 2 3 ज़ा 6, 2 4 ज़ा 8, ठीक है। तो इस तरह से लिख देंगे हम नीचे। तो इसी तरीके से आपको लिखना है, 3 लिखना है तो आप लिख देंगे। उसके बाद है सेकंड में 3/4 है। अब 3/4 है तो इसका भी आपको 3 लिखना है। तो क्या हो जाएगा, फिर 3 का टेबल पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम ऊपर लिखेंगे, ठीक है। तो जो है ना ऊपर क्या होता है, न्यूमरेटर होता है और नीचे डिनोमिनेटर होता है। तो थ्री थ्री, वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। और नीचे हो जाएगा फिर फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो इस तरह से लिखेंगे। उसके बाद देखिए फाइव बाई टेन है, ठीक है। तो अब इसमें भी उसी तरह से होगा, 5 का टेबल पढ़ेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। और उसके बाद नीचे लिखेंगे टेन वन ज़ा टेन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी, टेन थ्री ज़ा थर्टी और टेन फोर ज़ा फोर्टी। तो इस तरह से लिखेंगे। इसके बाद है टू बाई फोर है, तो यहाँ पे इस तरह से हो जाएगा। आपको उसी तरह से टेबल पढ़ना है और आपका इस तरह से लिखेंगे, फोर बाई एट हो जाएगा, six by twelve, eight by sixteen. और फोर बाई सेवन है, इसका भी उसी तरह से लिखेंगे, एट बाई फोर्टीन होगा, ट्वेल्व बाई ट्वेंटी वन, ठीक है, सिक्सटीन बाई ट्वेंटी एट। तो सारे को आपको टेबल पढ़ना है और इसी तरीके से बनाना है। उसके बाद है थ्री बाई सिक्स है, तो six by twelve, nine by eighteen और ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो इस तरह से बना लेंगे। और उसके बाद है यहाँ पे are the following fractions equivalent. तो क्या ये जो फ्रैक्शंस हैं वो इक्विवेलेंट हैं? Put a tick if they are and a cross if they are not. तो देखिए अगर वो इक्विवेलेंट है तो उसमें आपको टिक लगाना है, अगर नहीं है तो उसमें क्रॉस करना है। तो देखिए ए नंबर में है three by four and five by six, तो क्या ये इक्विवेलेंट है? तो ये नहीं है, इसमें क्रॉस करेंगे। अब है one by two and five one by by seven, ठीक है, तो ये इक्विवेलेंट नहीं है, इसमें भी क्रॉस करेंगे। उसके बाद है two by five and four by ten, तो ये इक्विवेलेंट है, ठीक है, तो इसमें हम टिक लगाएंगे। और उसके बाद है two by eight and one by four, ये भी इक्विवेलेंट है तो इसमें टिक लगाएंगे। Two by three and four by five, ये इक्विवेलेंट नहीं है, इसमें हम क्रॉस करेंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से इसे बनाएंगे। उसके बाद है fill in the boxes with correct numbers so as to make the fractions equal. तो देखिए इसमें हम बॉक्स में करेक्ट नंबर भरेंगे जिससे कि फ्रैक्शन इक्वल हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे है जैसे कि टू बाई फाइव है और इक्वल यहाँ पे है सिक्सटीन, ठीक है, और नीचे आपका ये खाली है, ठीक है, ये खाली है। तो अब हम इसमें सोचिए कि हम इसमें क्या भरेंगे जो ये इक्वल होगा। तो जैसे कि अब हम यहाँ पे सिक्सटीन है तो हम सिक्सटीन टू को किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो सिक्सटीन होगा, तो टू को हम ये जो है ना ऊपर न्यूमरेटर होता है, ठीक है, तो इसे हम टू को मल्टीप्लाई करते हैं अगर हम एट से, तो ये कितना हो जाता है सिक्सटीन, ठीक है, ये सिक्सटीन हो जाता है। अब हम जो न्यूमरेटर को जिससे हम मल्टीप्लाई करेंगे उसी से आपको डिनोमिनेटर को भी मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एट, अब फाइव को अगर हम एट बार पढ़ते हैं, फाइव एट ज़ा कितना हो जाता है फोर्टी, तो यहाँ हम फोर्टी लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से इसे बनाएंगे। उसके बाद है बी नंबर में देखिए, बी नंबर में है फोर बाई सिक्स। अब फोर बाई सिक्स है तो यहाँ पे देखिए ये आपका जो है ना ये खाली जगह होगा, ये ऊपर जो है ये खाली जगह है, यहाँ मैंने पहले से फिल कर दिया है लेकिन यहाँ पे आप सोचिए खाली है। तो यहाँ पे जैसे कि सिक्स को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो थर्टी आएगा, तो सिक्स को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स थर्टी आता है, ठीक है। तो ये डिनोमिनेटर है नीचे, तो सिक्स को फाइव से करेंगे मल्टीप्लाई तो थर्टी आता है। अब हम जो नीचे जिससे मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर भी उसी से करेंगे, तो ऊपर कितना हो जाएगा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो यहाँ पे हम ट्वेंटी लिखेंगे। उसके बाद देखिए फिर है यहाँ पे सी नंबर में वन बाई एट है और नीचे देखिए यहाँ ऊपर नहीं है कुछ, ठीक है, ऊपर सोचिए कि खाली है और नीचे है ट्वेंटी फोर। अब एट को हम किससे पढ़ेंगे जो ट्वेंटी फोर आएगा, किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो ट्वेंटी फोर आएगा, तो हम थ्री से करेंगे, ठीक है। तो थ्री से अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी फोर आएगा। तो ऊपर भी हम किससे करेंगे, थ्री से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाता है थ्री, ठीक है। इस तरह से बनाएंगे। उसके बाद है यहाँ पे फाइव फाइव बाय, अब यहाँ पे देखिए ये नीचे जो है ना खाली है, फोर जो है ना यहाँ पे खाली है, यहाँ पे ये नीचे दिया गया नहीं है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, तो अब हम देखेंगे कि फाइव को हम कितनी बार पढ़ेंगे, किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो फोर्टी फाइव आएगा। तो फाइव को हम नाइन से मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर्टी फाइव आता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखेंगे हम थर्टी सिक्स किस किसको मल्टीप्लाई करेंगे। अब हम नाइन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो थर्टी सिक्स आएगा। तो नाइन को हम फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो थर्टी सिक्स आता है, ठीक है। तो यहाँ पे फोर आ जाएगा आंसर, जो बॉक्स है उसमें फोर लिख देंगे। अब उसके बाद है यहाँ पे देखिए, यहाँ उसी तरह से है, ठीक है, यहाँ पर उसी तरह से आपको करना है। तो यहाँ देखिए फोर को, अब हम फोर को यहाँ पे खाली जगह है, खाली ये बॉक्स खाली है, नीचे फोर है। अब फोर को हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं जो फोर्टी आता है, किससे करेंगे तो फोर को हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो आता है फोर्टी। तो ऊपर हम अब देखिए ट्वेंटी किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो ट्वेंटी आएगा, तो हम टेन को टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी आता है। तो यहाँ पे खाली जगह, खाली बॉक्स में लिखेंगे हम टू, ठीक है। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे ये वाला जो है, यहाँ ऊपर देखिए ये बॉक्स जो है खाली है, ये इसमें कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे क्या करना है, अब देखिए कि हम इलेवन को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे जो सिक्सटी सिक्स आएगा। तो इलेवन को हम सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्सटी सिक्स आता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब हम इसमें ऊपर भी हम इससे ही मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, सिक्स से ही करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स। तो इसी तरह से ये सारे को बना लेंगे, इसी तरह से बनाना है। अब यहाँ पे है सॉल्व द फॉलोइंग, अब यहाँ पे इसे सॉल्व करना है। तो ये देखिए फ्रैक्शन किस तरह से दिया है, टू बाई फोर है प्लस वन बाई फोर। तो यहाँ पे आपको इस साइड में लिखना है। अब नीचे वाला जो है इसमें क्या करना है, जो नीचे फोर और फोर दिया गया है ये अगर इक्वल है, ये इक्वल है तो हम नीचे फोर ही लिखेंगे और ऊपर में जो दिया गया है टू और वन है इसे ऐड कर देंगे। टू और प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री, यानी कि थ्री बाय फोर हो जाएगा। इसके बाद है सिक्स बाय एट और माइनस है यहाँ पे थ्री बाय एट है, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस करना है, तो यहाँ पे भी हम नीचे में एट इक्वल है तो यहाँ पे हम एट लिखेंगे नीचे और ऊपर में सिक्स और माइनस कर देंगे इसमें थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये निशान देखना है कि यहाँ पे कौन सा निशान है दिया हुआ, तो माइनस का है, तो माइनस करेंगे तो थ्री हो जाएगा, सिक्स में माइनस कर देंगे थ्री तो थ्री होगा, यानी कि थ्री बाय एट लिखेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये वाला जो दिया गया है, अब यहाँ पे five plus five plus five है, ठीक है, नीचे में थ्री फाइव है।
अब देखिए इसमें भी हम फाइव ही लिखेंगे, ठीक है। नीचे आपका जितना भी आ जाता है, अगर एक जैसा नंबर हो तो नीचे उतना ही हो जाएगा। और ऊपर में one plus one plus one इसे ऐड कर देंगे तो थ्री हो जाएगा, यानी कि थ्री बाय फाइव। अब इसमें देखिए डी नंबर में है two by seven, two by seven, two by seven है, तो नीचे सेवन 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 है, यानी कि हम सेवन लिखेंगे सिर्फ। और ऊपर है टू टू टू, यानी कि तीनों को ऐड करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, सिक्स बाय सेवन, ठीक है। उसके बाद देखिए अब है seven by nine plus four by nine, ठीक है। तो यहाँ पे नाइन हो जाएगा और ऊपर ऐड कर देंगे सेवन प्लस फोर, यानी कि eleven, eleven by nine. Five by sixteen और थ्री बाय सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा नीचे सिक्सटीन सिक्सटीन, यानी कि नीचे इक्वल है तो हम यहाँ पे सिक्सटीन लिखेंगे और यहाँ पे फाइव माइनस थ्री कर देंगे तो यानी कि टू, ठीक है, टू बाय सिक्सटीन। और उसके बाद एट बाय ट्वेल्व है प्लस फोर बाय ट्वेल्व, यानी कि ट्वेल्व लिखेंगे नीचे और एट प्लस फोर कितना हो जाएगा ट्वेल्व, यानी ट्वेल्व बाय ट्वेल्व हो जाएगा। उसके बाद nine by fourteen plus five by fourteen, ठीक है, तो यहाँ पे फोर्टीन लिखेंगे और नाइन प्लस फाइव कितना हो जाएगा फोर्टीन, तो फोर्टीन बाय फोर्टीन ये हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से इसे बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए हैव यू अंडरस्टूड फ्रैक्शंस, तो यहाँ पे देखिए फ्रैक्शंस को आपको समझना है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे दिया गया है कि there are thirty apples, thirty apples हैं, one by two of them are ripe, यानी कि हाफ जो है ना वो राइप हैं, पके हुए हैं। तो how many apples are ripe, तो कितने एप्पल्स राइप हैं। अब इसके लिए देखिए किस तरह से बनाएंगे इसे, थर्टी एप्पल्स, तो यहाँ पे हम पहले लिखेंगे थर्टी, ठीक है, और इसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे वन बाय टू से। वन बाय टू यहाँ पे लिखेंगे और टू को हम यहाँ से इस तरह से कट करेंगे, ठीक है। टू को फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी आता है, है ना, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, तो यानी कि कितना हो गया फिफ्टीन एप्पल्स। इसी तरह से बना लेंगे इसे। उसके बाद देखिए यानी कि फिफ्टीन एप्पल्स हो गए। उसके बाद है there are thirty six children, यानी कि थर्टी सिक्स चिल्ड्रन है, one by two of them are boys, यानी कि हाफ जो है ना बॉयज़ हैं, यानी कि कितने सिक्सटीन बॉयज़ हैं। अब देखिए नहीं एटीन बॉयज़ हैं, ठीक है, एटीन बॉयज़ हैं, हाफ है ना, तो how many children are girls. अब देखिए गर्ल्स कितने हैं, तो अब उसको निकालने के लिए यहाँ पे हमें सॉल्व करना पड़ेगा। तो थर्टी सिक्स चिल्ड्रन है, यहाँ पे हम लिखेंगे थर्टी सिक्स और मल्टीप्लाई कर देंगे वन बाय टू से, ठीक है। अब टू को देखते हैं, यहाँ पे आपको काटना है, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, तो टू को यहाँ पे हम कट करेंगे, एटीन लिखेंगे, ठीक है। टू बार में काटते हैं तो कितना हो जाएगा? एटीन गर्ल्स। उसके बाद देखिए there are twenty pencils, twenty pencils हैं, एक quarter of them are blue. तो इसमें क्या है, एक क्वार्टर जो है ना वो ब्लू है। How many pencils are blue, अब कितने पेंसिल्स ब्लू हैं? तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी पेंसिल्स, ट्वेंटी हम लिखेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे वन क्वार्टर। तो वन क्वार्टर को हम हमेशा कितने में कैसे लिखते हैं, वन बाय फोर, ठीक है, वन बाय फोर लिखते हैं। तो अब हम यहाँ पे इसे काटेंगे, ठीक है। तो फोर को हम कितने बार, फाइव, फोर को हम यहाँ पे फाइव बार में काटेंगे, यानी कि कितना हो जाएगा, फोर, फाइव हो जाएगा, यानी कि फाइव पेंसिल्स क्वार्टर, ठीक है। यानी कि how many pencils are blue, कितने हैं पेंसिल्स ब्लू, फाइव हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे है कि Sunil wants a pen, Sunil को एक पेन चाहिए, ठीक है। It costs ten, इसका कॉस्ट टेन है। He gives a five rupee coin, a two rupee coin, a one rupee coin and one half rupee coins. It is enough. तो क्या हो जाएगा, सुनील पेन, सुनील पेन खरीदना चाहता है तो उसके, आ, उसका कॉस्ट टेन रुपीज़ है। तो सुनील कितना देता है, ही गिव्स फाइव रुपीज़, तो फाइव रुपीज़ देता है प्लस टू रुपीज़ देता है, वन रुपीज़ देता है, उसके बाद फिफ्टी पैसे, उसके बाद क्या देता है, वन हाफ रुपीज़, यानी कि फिफ्टी पैसे प्लस उस, आ, उसके बाद कितना देता है, इतना ही देता है, ठीक है। तो सारे को हम देखते हैं तो कितना हो जाता है, एट पॉइंट फिफ्टी, ठीक, ठीक है, एट रुपीज़ फिफ्टी पैसे इतना होता है। तो ये इनफ नहीं है, ठीक है, तो हम लिखेंगे इसमें नो। उसके बाद देखिए फिर है कि in a class of sixty students twenty students come to school by bus. तो देखिए क्लास में सिक्सटी स्टूडेंट्स हैं, तो उसमें देखिए ट्वेंटी स्टूडेंट्स बस में स्कूल आते हैं। तो what fraction of students come by bus. तो देखिए अब कितने स्टूडेंट्स बस से आते हैं, जो फ्रैक्शन होता है उसमें कितने का होता है। तो देखिए ट्वेंटी बाय सिक्सटी कर देंगे हम इसे, ठीक है, ट्वेंटी बाय सिक्सटी लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए अब इसे हम कट करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा टू और यहाँ पे हो जाएगा थ्री, यानी कि वन बाय थ्री। यहाँ पे कट करके वन बाय थ्री लिखेंगे, यानी कि हो जाता है वन बाय थ्री आंसर आपका। और उसके बाद है out of forty girls ten girls can cook well. तो देखिए फोर्टी गर्ल्स में टेन गर्ल्स जो है ना वो अच्छा खाना पकाती है। What fraction of girls can cook well. अब देखिए फ्रैक्शन निकालना है कि कितने गर्ल्स जो है अच्छा खाना बनाती है। तो यहाँ पे टेन बाय फोर्टी करेंगे और इसे हम कट करेंगे तो कितना हो जाएगा वन बाय फोर, ठीक है, यानी कि वन बाय फोर आंसर हो जाएगा।
उसके बाद in a class of fifty boys twenty five like to play cricket. तो देखिए क्लास में फिफ्टी बॉयज़ हैं जिसमें कि ट्वेंटी फाइव क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं। What fraction of boys like to play cricket. अब देखिए कितने बच्चे जो हैं, कितने लड़के क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं। ठीक है, इसमें फ्रैक्शन निकालना है तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाय फिफ्टी कर देंगे तो यहाँ देखिए वन बाय टू, इसे हम कट करेंगे अगर तो कितना हो जाता है वन बाय टू, तो आंसर हो जाएगा one by two. On a rainy season, on a rainy day ten students got umbrellas to school. तो देखिए रेनी डेज में टेन स्टूडेंट्स जो है ना वो स्कूल में अम्ब्रेला लाते हैं। ठीक है, what fraction of students got umbrellas if the class has forty students. तो देखिए फोर्टी स्टूडेंट्स अगर क्लास में है तो उसमें कितने स्टूडेंट्स अम्ब्रेला लाते हैं, तो इसमें हम वैसे ही बनाएंगे, टेन बाय फोर्टी कर देंगे। उसके बाद देखिए इसे कट करेंगे तो वन बाय फोर हो जाएगा, तो वन बाय फोर स्टूडेंट्स। ठीक है, इस तरह से बनाएंगे। उसके बाद है problem sums on fractions. Anil has a slab of chocolate which is divided into 10 pieces. He ate 1 by 8 of the chocolate in the morning and 2 by 8 of the chocolate in the evening. What fraction uh, of the whole chocolate did he eat together, all together? तो देखिए अनिल के पास एक चॉकलेट रहता है तो वो उसे टेन पीसेस में डिवाइड कर देता है। He ate one by eight of chocolate, तो वो जो है ना मॉर्निंग में वन बाई एट खाता है, ठीक है, चॉकलेट, और इवनिंग में टू बाई एट खाता है। तो अब बताना है कि वो सा वो पूरा मतलब कि सारा कितने बार में खाता है, ठीक है, चॉकलेट का। तो इसे हम निकालेंगे इस तरह से, वन बाई एट लिखेंगे प्लस टू बाई एट, और देखिए उसी तरह से बनाना है। नीचे का जो एट एट अगर है इक्वल तो इधर हम एट लिखेंगे और ऊपर में जो है वन प्लस टू इसे हम ऐड कर देंगे, यानी कि थ्री बाई एट हो जाएगा। He ate three by eight of ten pieces. ठीक है, अब देखिए three by eight of ten pieces, अब इसका निकालना है तो थ्री बाई एट और इक्वल कर इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा टेन। तो अब हम इसे कट करेंगे, थ्री बाई फोर यहाँ पे हो जाएगा फोर और यहाँ पे फाइव, यानी कि कितना हो जाएगा फिफ्टीन बाई फोर। ठीक है, तो इतना हो जाएगा। उसके बाद है कि Mister Suri drove four by eight of the distance by car and Mrs Suri drove one by eight of the distance. तो देखिए मिस्टर सूरी जो है ना वो ड्रॉप करते हैं four by eight distance car का, ठीक है, और Mrs Suri one by eight distance drop करते हैं। Who drove more and by how much, तो कौन कितना ज़्यादा ड्रॉप करता है और कितना करता है ड्रॉप। तो देखिए mister Suri drop, mister Suri drove more, तो फोर बाई एट और माइनस कर देंगे इसमें वन बाई एट, ठीक है। तो यहाँ पे निकाल देंगे एट एट, यहाँ पे क्या हो जाएगा एट हो जाएगा, और फोर में माइनस वन कर देंगे तो थ्री, यानी कि थ्री बाई एट हो जाएगा आंसर, ठीक है। उसके बाद देखिए Monu bought one by five litres milk on Monday. तो मोनू जो है ना one by five litre Monday को मिल्क खरीदता है, ठीक है। उसके बाद देखिए three by five litres milk on Tuesday and two by five litres milk on Wednesday. तो ट्यूसडे को वो थ्री बाई फाइव लीटर खरीदता है और टू बाई फाइव वो वेडनेसडे को खरीदता है। तो how much milk did he buy in three days, अब वो थ्री डेज में कितना मिल्क खरीदता है। तो देखिए Monday one by five, Tuesday three by five और वेडनेसडे टू बाई फाइव। अब यहाँ पे इस तरह से निकालेंगे इसे फ्रैक्शन को, तो फाइव यहाँ पे देखिए इस तरह से नीचे का जो है वो हम फाइव लिख देंगे और one plus three plus two तो कितना हो जाएगा सिक्स, यानी कि सिक्स बाई फाइव, ठीक है। उसके बाद देखिए Rashmi bought five by six metre red ribbon, she gave two by six metre to her friend. तो देखिए रश्मि जो है ना वो five by six metre red ribbon खरीदती है और वो अपने फ्रेंड को टू बाई सिक्स मीटर दे देती है। How much ribbon is left with Rashmi, अब रश्मि के पास कितना रिबन बच जाता है। तो देखिए Rashmi bought five by six metre, she gave two by six metre. अब देखिए फाइव बाई सिक्स माइनस कर देंगे टू बाई सिक्स, तो यहाँ पे देखिए सिक्स सिक्स नीचे लिखेंगे और फाइव माइनस टू कितना हो जाएगा थ्री, थ्री बाई सिक्स मीटर उसके पास बच जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए Parul got six by seven from her father, two by seven from her mother. तो पारुल जो है ना खरीदती है सिक्स बाई सेवन वो अपने जो है ना फादर के लिए और टू बाई सेवन मदर के लिए। तो she gave one by seven to her sister, ठीक है।
How much money does does she have now. तो देखिए अब उसके पास कितने आ, कितने पैसे बच जाते हैं। तो देखिए पारुल जो है ना वो अपने फादर को देती है, ठीक है, फाइव सिक्स बाई सेवन, और मदर को टू बाई सेवन देती है और वो अपने सिस्टर को वन बाई सेवन देती है। तो उसके पास कितना बच जाता है, तो Parul got six by seven plus two by seven, तो यहाँ पे इस तरह से सेवन सेवन नीचे हो जाएगा और सिक्स प्लस टू ऊपर एट हो जाएगा, यानी एट बाई सेवन। अब सी गेव, ठीक है, एट बाई सेवन और माइनस वन बाई सेवन, ठीक है, वो अपने सिस्टर को भी देती है, तो यहाँ पे हो जाएगा सेवन सेवन नीचे, ठीक है, तो यहाँ पे सेवन लिख देंगे और यहाँ ऊपर में एट माइनस वन कर देंगे सेवन माइन, तो सेवन बाय सेवन हो जाएगा, तो उसके पास सेवन बाय सेवन बच जाता है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे she have now seven by seven, तो ये हो गया आंसर। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको जहां कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.